Hello everyone, very good morning to all of you. I hope मेरी आवाज़ आप सभी तक पहुंच रही होगी, आप सभी फिट एंड फाइन होंगे। जैसा कि यहाँ पर हम लोग unacademy ssc live में इन क्लासेस को कंडक्ट कर रहे हैं, जहाँ पर पिछले एक साल के करंट, करंट अफेयर हम लोग इंपॉर्टेंट तरीके से कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। इन करंट अफेयर का आपको सबसे ज़्यादा फायदा आने वाले SSC CHSL exam में मिलेगा। साथ में ध्यान रखिए, ऐसे स्टूडेंट जो कि प्लस पे ज्वाइन करना चाहते हैं कोर्सेज को, एमटीएस कोर्स आ चुका है, SSC जीडी आ चुका है, सीपीओ आ चुका है, आप इन सभी कोर्सेज का फायदा unacademy प्लस में ले सकते हो। यह मेरा डिस्काउंट कोड वरुण ट्रिपल सेवन, आप इसका यूज करके टेन परसेंट का डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हो unacademy पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन है आज का, who has been appointed as the chairperson of jury for IFFI। Question का मतलब समझो आपसे क्या बोल रहा है। आपसे कह रहा है international film festival of India अभी हाल ही में जो कंडक्ट किया गया था, उसमें जो, जो कि ज्यूरी मेंबर्स थे उसके चेयरपर्सन के रूप में किसको अपॉइंट किया गया था? उसके चेयरपर्सन अपॉइंट किए गए पैब्लो सीजर। क्या नाम है? Pablo Caesar. Pablo Caesar कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये अर्जेंटीना से बिलोंग करते हैं। कहाँ से? अर्जेंटीना से। और ये अर्जेंटीना के एक फिल्म मेकर हैं, फिल्म बनाते हैं बेसिकली वहां पर। और इस बार के अगर आईएफएफआई की बात करें तो कौन सा एडिशन हुआ? इक्यावनवां संस्करण हुआ था, फिफ्टी फर्स्ट एडिशन। कहाँ पर हुआ? गोवा में हुआ था। कब से कब तक चला? ये सोलह जनवरी से लेकर चौबीस जनवरी तक चला था। एक चीज और ध्यान रखिएगा, यहाँ पर पहली मूवी दिखाई गई थी अनदर राउंड, और आखिरी मूवी दिखाई गई थी वाइफ ऑफ अ स्पाई। क्या दिखाई गई थी? Wife of a spy. अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी कंपनी है जिसने अभी साल दो हज़ार इक्कीस की शुरुआत में ब्रेकर एप्लीकेशन को खरीद लिया? ब्रेकर एप्लीकेशन जो कि एक पॉडकास्ट एप्लीकेशन है, इसको खरीद लिया गया ट्विटर के द्वारा। ट्विटर की स्थापना साल दो हज़ार छह में करी गई थी। इसका हेड क्वार्टर है कैलिफोर्निया, और इसके सीईओ कौन है? ये है जैक डॉर्सी। ट्विटर ने ब्रेकर एप्लीकेशन को कितने में खरीदा? इन्होंने वन बिलियन डॉलर में इसको खरीदा। कितने में? एक बिलियन डॉलर। गूगल की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठानवे में करी गई थी, माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर और फेसबुक की स्थापना साल दो हज़ार चार में करी गई है। अगला क्वेश्चन है, which state government has launched M pension application. इस साल की शुरुआत में, दो हज़ार इक्कीस की शुरुआत में ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा एम पेंशन एप्लीकेशन लॉन्च किया गया? यहां पर एम का मतलब क्या है? एम का मतलब है मणिपुर। मणिपुर सरकार के द्वारा एम पेंशन एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है। इसका मेन मकसद ये है कि मणिपुर के अंदर वो सरकारी एम्प्लॉय जो कि रिटायर हो रहे हैं और रिटायर होने के बाद उन्हें अपनी पेंशन बंधवानी है, तो अब उनको सरकारी कार्यालय के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं है। वो अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को इस एप्लीकेशन के थ्रू अपलोड कर सकते हैं और साथ में अपनी पेंशन को भी ट्रैक कर सकते हैं। उन्हें पता लगता रहेगा इस एप्लीकेशन से कि उनकी जो पेंशन है वो कब आएगी। ये सारी अपडेट्स वो सिर्फ एक एप्लीकेशन के थ्रू ले सकते हैं। मणिपुर में बीरेन्द्र सिंह की सरकार है और गवर्नर है यहाँ पर नजमा हेपतुल्ला। नागालैंड में नेपियो रियो की सरकार है, यहाँ पे गवर्नर है आर एन रवि। सिक्किम में पी एस तमांग की सरकार है और गवर्नर कौन है यहाँ पर? गंगा प्रसाद। कर्नाटक में बी एस येदियुरप्पा की सरकार है और गवर्नर है यहाँ पर वजुभाई वाला। अगला क्वेश्चन है, which armed unit has signed MOU with Institute of Defence Studies and Research? आपसे कह रहा है अभी हाल ही में हमारी यह कौन सी आर्म्ड यूनिट है जिसके द्वारा आईडीएसआर के साथ एक पैक्ट साइन किया गया है। आईडीएसआर के साथ एक पैक्ट साइन किया गया है इंडियन एयरफोर्स के द्वारा। ये जो पैक्ट साइन किया गया है इसका मेन मतलब यह है कि इंडियन एयरफोर्स का हमारे जो भी कर्मचारी हैं, अगर वो रिसर्च करना चाहते हैं किसी भी फील्ड में या फिर डॉक्टरेट करना चाहते हैं जैसे पीएचडी वगैरह, तो वो आईडीएसआर से मुफ्त में कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट वो अपनी स्टडी कर सकते हैं रिसर्च और डॉक्टरेट के क्षेत्र में। आईडीएसआर की स्थापना कब करी गई थी? 1965 में। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और आईडीएसआर के इस टाइम पे डायरेक्टर जनरल हैं सुजान चिनॉय। क्या नाम है इनका? सुजान चिनॉय। बाय the way आपको बता दूं, इंडियन एयरफोर्स के हमारे चीफ कौन है? ये हैं आर के सिंह भदौरिया। अगला क्वेश्चन है, आपसे कह रहा है this year Khelo India ice hockey tournament will be organised in which place. इस साल 2021 की शुरुआत में Khelo India ice hockey tournament का आयोजन कौन सी जगह पर किया गया? इस बार इसको होस्ट किया गया लद्दाख के कारगिल में। कहां पर? लद्दाख के अंदर कारगिल डिस्ट्रिक्ट में। अगर आपसे पूछे कारगिल में भी कहां पर इस बार का आइस हॉकी टूर्नामेंट हुआ, तो इस जगह का नाम है चिकतान। क्या बोलते हैं इसको? चिकतान में इसको आयोजित किया गया। ये 6 जनवरी को शुरू हुआ था। इसमें इस बार कितनी टीमें खेली हैं? आइस हॉकी टूर्नामेंट में पूरी 13 टीमें इस बार खेली थी, 13 गांवों की टीमें, और इन 13 में से 11 पुरुषों की टीमें थी और 2 महिलाओं की टीमें थी। पहली बार नया इसमें यह था कि Khelo India ice hockey tournament में पहली बार महिलाओं ने हिस्सा लिया था। ये जो 2 टीमें थी ये बिल्कुल नई टीमें थी और इसको ऑर्गेनाइज किया गया किसके द्वारा? आइस हॉकी एसोसिएशन के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, अच्छा एक चीज और, अब तो ये कंडक्ट हो चुका है, क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हो? जैसे कई लोग अभी हैं, फरमान है, अवनेंद्र हैं, बताइए मैं क्या आपसे पूछ रहा हूं। मैं कह रहा हूं बताइए इस बार का जो Khelo India ice hockey tournament हुआ है, इस टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा मेडल कौन सी टीम ने जीते, बता सकते हो क्या आप? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, मैं वेट कर रहा हूं आपके आंसर का।
कोई भी बता सकता है। Khelo India ice hockey tournament जो हुआ है, इसमें सबसे ज्यादा मेडल किसने जीते हैं, कौन सी टीम ने? अजय का आंसर, फरमान का आंसर, सुधीर का आंसर, सभी का आंसर सही है। वेरी नाइस, ये है जम्मू कश्मीर टीम, ठीक है, भूलना मत। अगला क्वेश्चन है, government of India is going to set up a committee to protect language and culture of which region. आपसे कह रहा है भारत सरकार के द्वारा जल्दी एक कमेटी बनाई जाएगी। इस कमेटी बनाने का उद्देश्य यह है कि इनमें से किस जगह की लैंग्वेज और कल्चर को प्रोटेक्ट करना है। ये बात हो रही है लद्दाख के लिए, ठीक है। लद्दाख में गवर्नर कौन है? राधा कृष्ण माथुर। जे में गवर्नर हैं मनोज सिन्हा। अरुणाचल प्रदेश में गवर्नर है बी डी मिश्रा और नागालैंड में गवर्नर हैं आर एन रवि। तो ध्यान रखना, भारत सरकार के द्वारा लद्दाख की भाषा और वहां के कल्चर को प्रमोट करने के लिए और प्रोटेक्ट करने के लिए एक कमेटी का उद्घाटन किया जाएगा बहुत ही जल्द। World's largest floating solar energy project is to set up in which district of Madhya Pradesh. Question आपसे ये कह रहा है कि दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट, मतलब पानी में तैरता हुआ सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट, ये देखिए इस तरीके से पानी में तैरता हुआ, फ्लोटिंग इसको बोलते हैं। तो ये दुनिया का सबसे बड़ा आज तक का सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट जो है ये मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में लगाया जाएगा? इसको मध्य प्रदेश के खांडवा डिस्ट्रिक्ट में लगाया जाएगा। कहां पर? खांडवा डिस्ट्रिक्ट में। और इसका पोटेंशियल होगा 600 मेगावाट। 600 मेगावाट का ये प्रोजेक्ट लगाया जाएगा। और ये कब तक बन के तैयार होगा? ये 2023 तक बन के तैयार होगा। एक चीज और, अगर आपसे पूछता है दुनिया का सबसे बड़ा floating solar energy project Madhya Pradesh में खांडवा डिस्ट्रिक्ट में ये कौन सी डैम के ऊपर बन रहा है, तो आपको ध्यान रखना है ये ओमकारेश्वर डैम के ऊपर बन रहा है। किसके ऊपर? ओमकारेश्वर डैम। और यहाँ पर नदी कौन सी बहती है? यहाँ पर नर्मदा नदी बहती है। कहाँ? नर्मदा नदी, ठीक है। ये है आपका खांडवा डिस्ट्रिक्ट। और खांडवा डिस्ट्रिक्ट ये जो है, यहाँ पर खांडवा डिस्ट्रिक्ट से ही होते हुए ये जो आपकी नर्मदा नदी है ये गुजरात में एंटर करते हुए अरेबियन ओशियन में जाके गिर जाती है। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as the first deputy general secretary of All India Football Federation? अभी कुछ ही टाइम पहले इस साल की शुरुआत में एआईएफएफ के पहली बार डेप्यूटी जनरल सेक्रेटरी के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? इनका नाम है Abhishek Yadav. Abhishek Yadav has become the first deputy general secretary of AIFF. AIFF की स्थापना 1937 में करी गई थी और इसका हेडक्वार्टर क्या है? नई दिल्ली का द्वारका। एआईएफएफ के इस टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? ये हैं प्रफुल्ल पटेल। प्रफुल्ल पटेल। क्या आप बता सकते हो हमारा जो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन है इसको फीफा में कब रजिस्टर किया गया था, या फिर आप ये बोल सकते हो कि फीफा की मेंबरशिप भारत को कब मिली थी? तो ध्यान रखना हमेशा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 1948 में हमें फीफा में रिकॉग्निशन मिला था एआईएफएफ को, ठीक है।
और ये जो अभिषेक यादव हैं ये पहले भारतीय फुटबॉलर रह चुके हैं, अभी तो ये रिटायर हो गए हैं। सो ये पहले डेप्यूटी जनरल सेक्रेटरी बने ए I F F के। अगला क्वेश्चन है आपसे, कह रहा है इस साल की शुरुआत में world day of war orphans हम लोगों ने किस दिन मनाया? यह हर साल 6 जनवरी को मनाया जाता है। यह दिवस इसलिए मनाया जाता है कि पूरी दुनिया में ऐसे लोग जिन्होंने वॉर के दौरान अपने माँ बाप को खो दिया है, उनके लिए एक तरीके से यह दिवस मनाया जाता है और उनके वेलफेयर के लिए हर कंट्री में गवर्नमेंट को नई नई स्कीम्स चलाते रहना चाहिए, उनका हमेशा ध्यान रखना चाहिए। इस बात से अवेयरनेस के लिए यह दिवस मनाया जाता है हर साल यूनाइटेड नेशंस के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, India has given 19.21 crore to which country for reconstruction of educational institutes damaged during earthquake 2015। Question का मतलब ध्यान से समझो, आपसे क्या बोल रहे हैं, हिंदी में समझ लो पहले। आपसे कह रहा है साल 2015 में ये कौन सा देश है जहां पर भूकंप आया था और भूकंप की वजह से यहाँ के एजुकेशनल इंस्टीट्यूट डैमेज हो गए थे। उन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को रिकंस्ट्रक्ट कराने के लिए भारत सरकार के द्वारा अभी हाल ही में करीब 20 करोड़ रुपए की धनराशि दी गई है। ये दी गई है नेपाल को। किसको? नेपाल को। उस टाइम पर भारत सरकार के द्वारा फाइनेंशियल असिस्टेंस के लिए अनाउंसमेंट किया गया था, तो अब भारत सरकार वो पैसा नेपाल सरकार को मदद के रूप में दे रही है, ठीक है। और ध्यान रखना नेपाल में किसकी सरकार है? खागड़ा प्रसाद शर्मा ओली की सरकार है। यहाँ पे राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी। अफगानिस्तान में अशरफ गनी की सरकार है, बांग्लादेश में शेख हसीना की सरकार है और श्रीलंका में महिंदा राजपक्षा की इस टाइम पे सरकार है। सभी लोग ध्यान रखेंगे, इस साल 26 मार्च 2021 को बांग्लादेश अपना 50वां स्थापना दिवस मना रहा है, फिफ्टियथ, ओके। और इस उपलक्ष्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चीफ गेस्ट के रूप में बुलाया गया है। आप में से कौन बता सकता है जो कि मेरे डेली करंट अफेयर फॉलो कर रहा होगा, आसानी से बता देगा। बताइए जरा। कुछ टाइम पहले मैंने आपको बताया था कि बांग्लादेश इस बार 50वां स्थापना दिवस मना रहा है और इस वर्ष को हम लोग विक्ट्री ईयर के रूप में मना रहे हैं। तो इस उपलक्ष्य में हमारी ये कौन सी आर्म्ड यूनिट है जिसके द्वारा एक साइकिल रैली का आयोजन किया गया? जरा बताओ कमेंट बॉक्स में लिखकर, कौन सी आर्म्ड यूनिट के द्वारा साइकिल रैली आयोजित करी गई थी, बताइए। आंचल, विश्वजीत, ऋतिक, तीनों का आंसर सही है, बहुत बढ़िया। मनीषा आंसर सही है। ये है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स बीएसएफ, ठीक है, वेरी नाइस। चार हजार सत्तानवे किलोमीटर की साइकिल रैली का आयोजन किया गया था। और आपको पता है इस बार जो आ, आपका इंटरनेशनल इंडिया फिल्म फेस्टिवल हुआ है गोवा में, उसमें बांग्लादेश ही फोकस कंट्री था। ओके, बांग्लादेश से बहुत सारे क्वेश्चन बन रहे हैं, जैसे कि अभी एक और क्वेश्चन बन रहा है, आपसे पूछ सकता है साल 2021 की जो रिपब्लिक डे की परेड है इसमें कौन सी कंट्री की आर्मी ने हमारी आर्मी के साथ परेड में हिस्सा लिया? ये भी बांग्लादेश की आर्मी है, इन्होंने हमारी आर्मी के साथ हिस्सा लिया इस बार 26 जनवरी की परेड में। खैर अगला क्वेश्चन है, Which state government has announced a government holiday on 28th of January in the honor of Lord Murugan? Question का मतलब यह है, भगवान मुरुगन की याद में यह कौन सी राज्य सरकार है जिसने अब से हर साल 28 जनवरी को गवर्नमेंट हॉलीडे डिक्लेयर कर दिया है? तो 28 जनवरी को अब से हर साल गवर्नमेंट हॉलीडे हुआ करेगा तमिलनाडु में। यहाँ पर ई के पलानी स्वामी की सरकार के द्वारा अब से 28 फरवरी को थाईपुसम फेस्टिवल के रूप में मनाया जाएगा। किसमें? इसका नाम क्या है? थाईपुसम फेस्टिवल। इस त्योहार का नाम ध्यान रखिएगा। तो क्वेश्चन आपसे ऐसे भी पूछ सकता है कि अभी हाल ही में कौन सी राज्य सरकार है जिसने फैसला लिया है कि थाईपुसम त्योहार को अब से सरकारी हॉलीडे के रूप में डिक्लेयर कर दिया गया है। तो ये तमिलनाडु सरकार है। अब से 28 जनवरी को तमिलनाडु में छुट्टी रहा करेगी। ऐसा नहीं है कि साउथ में केवल तमिलनाडु में ही ये त्योहार मनाया जाता हो, थाईपुसम केरल में भी मनाया जाता है, कर्नाटक में भी कुछ जगहों पर मनाया जाता है, इवन दूसरे देशों में जैसे सिंगापुर हो गया, मलेशिया हो गया, श्रीलंका हो गया, इन सभी जगहों पर मनाया जाता है। लेकिन बस अंतर यह है कि दूसरी जगहों पर छुट्टी नहीं इसके लिए होती है। तमिलनाडु सरकार ने इसको अब से हॉलीडे डिक्लेयर कर दिया है। और यहाँ पे गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। केरल में गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान, और कर्नाटक में गवर्नर हैं वजुभाई वाला, और आंध्र प्रदेश में गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंदन। अगला क्वेश्चन है, ये कौन से भारतीय अमेरिकन हैं जो कि पहली बार चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर के रूप में अपॉइंट किए गए हैं अमेरिकी आर्मी में? अमेरिकी आर्मी में पहली बार किसी भारतीय को चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर की पोस्ट मिली है और इनका नाम क्या है? इनका नाम है राज अय्यर। क्या नाम है? Raj Iyer. He has become the first Indian to be posted over chief information officer post. और अमेरिका में सरकार किसकी है? जो बिडेन की सरकार चल रही है। और यहाँ के उपराष्ट्रपति कौन है? कमाला हैरिस। कमाला हैरिस। एक दिन एक स्टूडेंट बोल रहा था, सर ये कमाला नहीं है, ये कमला है, वो बोल रहा था। मैंने कहा बेटा वहां पे कमला, विमला और सुस्मिता इस तरीके के नाम नहीं होते हैं, वहां का एक्सेंट अलग है। उनका नाम क्या है? कमाला हैरिस है, ना कि कमला बोलने लगो।
अगला क्वेश्चन है, which state government has temporarily banned poultry from southern state. इस साल की शुरुआत में आपसे कह रहा है, इस साल की शुरुआत में कौन सी राज्य सरकार है जिसने दक्षिण भारत के जितने भी राज्य हैं उन सभी से पोल्ट्री प्रोडक्ट्स जो थे, चिकन वगैरह, इसको बैन कर दिया था। आपको ध्यान रखना है, ये बैन कर दिया गया था किसके द्वारा? मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। इवन हरियाणा सरकार के द्वारा भी बैन कर दिया गया था उसके बाद। और आपसे बोल सकता है कि कौन सा राज्य है जिसने सबसे पहले बैन किया था? पंजाब। पंजाब ने इसको सबसे पहले बैन किया था। हम्म। अगला क्वेश्चन है, which university has launched Karmayogi scheme to offer part time job. इस साल की शुरुआत में कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसके द्वारा कर्मयोगी स्कीम लॉन्च करी गई थी? इस स्कीम के तहत इस यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले जितने भी छात्र छात्राएँ हैं उन सभी को पार्ट टाइम जॉब ऑफर कर रही है यूनिवर्सिटी। यह है Lucknow university. Lucknow university Karmayogi scheme के तहत आपको डेली का मैक्सिमम दो घंटे का काम दे सकती है। हर घंटे का आपको एक सौ पचास रुपया मिलेगा अगर आप पार्ट टाइम जॉब करना चाहते हैं तो। आप साल में करीब पंद्रह हजार रुपये कमा सकते हो। आपसे कह रहा है अगौदा जेल अभी हाल ही में खोल दी गई और इसको टूरिस्ट स्पॉट बनाकर खोला गया है। यह कौन से राज्य में स्थित है अगौदा जेल? अगौदा जेल सैकड़ों सालों से बंद पड़ी थी, अभी हाल ही में इसकी, इसे रिकंस्ट्रक्ट करके टूरिस्ट स्पॉट बना के खोल दिया है और ये है गोवा में, और ये नॉर्थ गोवा में बेसिकली पड़ता है अगौदा जेल। और खास बात इसकी ये है कि ये पूरा जेल पोर्चुगीज एरा के अंतर्गत बनाया गया था और पुर्तगालियों ने इसको बनाया था। और दुख की बात यह है कि हमारे ही देश में पुर्तगालियों ने इस जेल को हमारे ही लिए बनाया था, हम भारतीयों को ही इसमें बंद किया जाता था। तो इस जेल को अब फिर से खोल दिया गया है, लोग इसको घूमने के पर्पज से जा सकते हैं। गोवा में प्रमोद सावंत की सरकार है और गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। आसाम में गवर्नर है जगदीश मुखी, वेस्ट बंगाल में जगदीप धनखड़ और छत्तीसगढ़ में कौन है? अनसुईया उइके। अगला क्वेश्चन है, government of India is to begin how many days nation wide polio immunization from seventeen January 2021। आपसे कह रहा है भारत सरकार के द्वारा 17 जनवरी को पूरे देश भर में पोलियो का वैक्सीन लगाने का अभियान जारी किया गया। कितने दिनों तक ये अभियान चला? इस साल 3 दिनों तक ये अभियान चला था, 17, 18 और 19 तारीख तक, ठीक है, 3 दिनों तक। आज स्टूडेंट नहीं है काफी सारे, मुझे लग रहा है ओहो मैं, मैंने आज शेयर नहीं किया है तो स्टूडेंट को लग रहा है पता ही नहीं है। खैर कोई नहीं, बाद में देख लेंगे बाकी स्टूडेंट।
उन लोगों का नाम जब सुनता हूँ तो <laughs> क्या कर सकते हैं फरमान। अगला क्वेश्चन है, with the effect of which organisation Pakistan court has issued arrest warrant against Masood Azhar. आपसे कह रहा है इसमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के इफेक्ट के तहत या फिर कौन से ऑर्गेनाइजेशन के कहने पर पाकिस्तान कोर्ट अभी मजबूर हो गया कुछ टाइम पहले मसूद अजहर के खिलाफ अरेस्ट वारंट इशू करने को। तो ये बात हो रही है किसकी, एफएटीएफ की, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। ये जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है ये क्या करती है, ये पूरी दुनिया में हर देश के ऊपर मॉनिटरिंग और कंट्रोलिंग करती है। इनका काम होता है ये देखना कि कोई भी देश टेरर फंडिंग तो नहीं कर रहा है, मनी लॉन्ड्रिंग तो नहीं कर रहा है। तो ऑलरेडी एफएटीएफ के द्वारा पाकिस्तान को दोषी ठहराया गया है पिछले कुछ टाइम में, और पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में भी रखा जा रहा है। एफएटीएफ का ही कहना था कि आपको मसूद अजहर के खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट जारी करना होगा, बिना ऐसा किए आप टेरर फंडिंग को कब नहीं कर सकते हो, तब जाकर ऐसा हुआ है। और एफएटीएफ की स्थापना 1989 में करी गई थी। एफएटीएफ का हेडक्वार्टर है पेरिस। और एफएटीएफ के इस टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है, इनका नाम है मार्कस प्लेयर। क्या नाम है, मार्कस प्लेयर। अगला क्वेश्चन है, आपसे कह रहा है ये कौन से कैडर के आईएएस अधिकारी हैं जिनको अभी हाल ही में एजीएमयूटी में मर्ज कर दिया गया है। एजीएमयूटी का मतलब समझ रहे हैं, A for Arunachal Pradesh, G for Goa, M for Mizoram और यूटी। तो अब से क्या कानून बना दिया गया कि जम्मू कश्मीर कैडर के, जम्मू कश्मीर से जितने भी आईएएस अधिकारी निकलेंगे उन सभी को अरुणाचल प्रदेश या गोवा या फिर मिजोरम या फिर किसी भी यूटी का कैडर दिया जाएगा। बात आ रही है समझ? जब तक जम्मू कश्मीर के लिए नए कैडर के प्रावधान नहीं आ जाते, क्योंकि हम सभी को पता है कि जम्मू कश्मीर में हर चीज नए सिरे से बनाई जा रही है बाइफर्केशन के बाद, तो अभी कुछ चीजों में टाइम लगेगा, जिसकी वजह से ऐसा फैसला लिया गया है। जम्मू कश्मीर में गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। चंडीगढ़ में गवर्नर है वीपी बदनौर, लद्दाख में है राधा कृष्ण माथुर और दिल्ली में है Anil Baijal. Hello sir from Aurangabad Maharashtra. Nitin ऐसा मत बोलिए, सरकार बुरा मान जाएगी वहां की। अब उस जगह का नाम संभाजी नगर हो चुका है, संभाजी नगर। हाँ तो संभल कर बोला करिए। <laughs> अगला क्वेश्चन है, Reserve Bank of India announced how much amount for payment infrastructure development fund. आपसे कह रहा है आरबीआई के द्वारा अभी हाल ही में कितनी धनराशि पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के रूप में आवंटित करी गई है। तो आपको ध्यान रखना आरबीआई के द्वारा अभी हाल ही में आवंटित करे गए हैं 500 करोड़। ये जो 500 करोड़ है ये पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड का मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि रियल टाइम ट्रांजैक्शन जो है उनको बढ़ावा देना है। रियल टाइम ट्रांजैक्शन का मतलब समझ रहे हो, जैसे कि आप गूगल पे से पेमेंट करते हो, फोन पे हो गया, पेटीएम हो गया, इन सभी से जो आप पेमेंट करते हो इसको बढ़ावा देना है। तो उसके लिए और इंफ्रास्ट्रक्चर मेंटेन किया जाए, 500 करोड़ की धनराशि आवंटित करी गई है। आरबीआई की स्थापना 1935 में करी गई थी। आरबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई और इसके गवर्नर हैं इस टाइम पे शक्तिकांत दास। आपको पता है शक्तिकांत दास ये कौन है भाई? प्रभात का कहना है सर क्या ये क्लास यूट्यूब पे हो रही है? भाई मेरे ये यूट्यूब ही तो चल रहा है। सुबह सुबह क्या नाश्ता किया है? माना कि आज शिवरात्रि है, लेकिन धतूरा क्यों खाया है आज आपने, मुझे पहले ये बताइए। ये यूट्यूब ही तो चल रहा है, ऐसा क्वेश्चन करोगे अब? हाँ जी, तो शक्तिकांत दास आपको ध्यान रखना है, आरबीआई के कौन से गवर्नर हैं? 25वें गवर्नर हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है, which state government has launched Krishi Sanjeevani Vansh programme? आपसे कह रहा है ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा साल 2021 की शुरुआत में कृषि संजीवनी वंश प्रोग्राम लॉन्च किया गया है? इसको लॉन्च किया गया है इस साल कर्नाटक में बी एस येदियुरप्पा की सरकार के द्वारा। अब देखो ये प्रोग्राम है क्या, काफी इंटरेस्टिंग प्रोग्राम है। इसके तहत बी एस येदियुरप्पा की सरकार का कहना है कि कर्नाटक के अंदर ये सॉइल सैंपल टेस्ट करेंगे, मतलब जगह जगह पर पानी और मिट्टी की गुणवत्ता को चेक करेंगे। जहां पर भी मिट्टी बंजर मिलेगी उस एरिया को रिजर्व डिक्लेयर कर दिया जाएगा और उसको फर्टाइल बनाने की कोशिश करी जाएगी। मतलब जितनी भी बंजर जमीन है कर्नाटक के अंदर सबको उपजाऊ बनाने का प्रावधान है कृषि संजीवनी वंश प्रोग्राम के तहत। आपसे कह रहा है अभी हाल ही में साल की शुरुआत में सिक्किम हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस के रूप में किसको अपॉइंट किया गया? सिक्किम हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बनाए गए जेके महेश्वरी। और जेके महेश्वरी ने किसको सक्सीड किया? इन्होंने अरूप कुमार गोस्वामी को सक्सीड किया, अरूप कुमार गोस्वामी। और आप लोगों को पता है अरूप कुमार गोस्वामी कहाँ चले गए? ये आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट चले गए। कहाँ पर? आंध्र प्रदेश के हाईकोर्ट इनका ट्रांसफर हो गया और इनकी जगह पर जेके महेश्वरी आ गए। अगला क्वेश्चन है, who has become the new chief justice of Guwahati high court? अभी हाल ही में गुवाहाटी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के रूप में किसको अपॉइंट किया गया? इनका नाम है Sudhanshu Dhulia. Justice Sudhanshu Dhulia has become the chief justice of Guwahati high court. क्या आप बता सकते हो दिल्ली हाई कोर्ट की सीनियर जज जिनका नाम है हेमा कोहली, ये कौन से हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस बनाई गई हैं? कमेंट करो जरा जल्दी से, जल्दी से बताइए।
जल्दी से बताइए, मैं पूछ रहा हूं जो, जल्दी से बताइए। मैंने कहा हेमा कोहली कौन सा हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस बनाई गई हैं? अवनेंद्र का आंसर बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया। प्रिंस, निहार, सभी के आंसर सही है, वेरी नाइस। कुशल पांडे, सभी के आंसर सही है। जो लोग बोल रहे हैं तेलंगाना हाई कोर्ट या हैदराबाद हाई कोर्ट, बात वही है, ठीक है। उसकी चीफ जस्टिस बनाई गई है हेमा कोहली, और इनका अभी हाल ही में प्रमोशन हुआ है। ये दिल्ली हाई कोर्ट में सीनियर जज थी, अब ये चीफ जस्टिस बना दी गई हैं। अगला क्वेश्चन है, पंजाब नेशनल बैंक ने अभी हाल ही में कौन से आईआईटी के साथ पैक्ट साइन किया है? इस आईआईटी की मदद से ये फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी इनोवेशन सेंटर की स्थापना करेंगे। पीएनबी यहां पर मदद ले रहा है आईआईटी कानपुर की। अब देखो ये फिनटेक इनोवेशन सेंटर है क्या, इसका मेन मकसद ये होगा कि बैंकिंग से जुड़े हुए नए नए इनोवेशन करना, मतलब कहने का कि ट्रांजैक्शंस को और सिक्योर और बेहतर आने वाले टाइम पे हम कैसे कर सकते हैं, तो इस वजह से मदद लेंगे आईआईटी कानपुर की। बाय द वे पीएनबी की स्थापना अठारह सौ चौरानवे में करी गई थी, और आपको पता है इसकी स्थापना किसके द्वारा करी गई थी? इसकी स्थापना लाला लाजपत राय के द्वारा और साथ में दयाल सिंह मजीठिया के द्वारा करी गई थी। इस टाइम पे पीएनबी के सीईओ हैं एस एस मल्लिकार्जुन राव। पीएनबी का हेडक्वार्टर है नई दिल्ली, और भारत का सबसे पुराना स्वदेशी बैंक है ये पीएनबी। एक किताब अभी कुछ टाइम पहले न्यूज में थी, इस साल की शुरुआत में लॉन्च हुई है ये किताब, जिसका नाम है राइट अंडर योर नोज। ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो आंसर आपके सामने लिखा हुआ है, ये किताब आर गिरधरन के द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा? आर गिरधरन। और ये कौन है आर गिरधरन? ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में जनरल मैनेजर की पोस्ट पे कार्यरत हैं। तो आर गिरधरन ने जो किताब लिखी हुई है, ये किताब थ्रिल और सस्पेंस से भरी हुई किताब है। इस किताब की कहानी काफी इंटरेस्टिंग है। एक सीरियल किलर है जो कि कई सारे भारत के वैज्ञानिकों को मार रहा है लगातार, और उसके बाद क्या होता है कि एक राज्य के, उस राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा बुलाया जाता है एक सुपर कॉप को, और पंद्रह दिन के बाद पार्लियामेंट सेशन खुलना है, करीब एक हफ्ते बाद पार्लियामेंट का सेशन खुलना है। तो इस सुपर कॉप को एक हफ्ते का टाइम दिया जाता है सीएम के द्वारा कि एक हफ्ते में पता लगाओ और केस को सॉल्व करो, मुझे जनता को जवाब देना है एक हफ्ते बाद। अब वो एक हफ्ते में किस तरीके से पूरे केस को सॉल्व करता है सुपर कॉप, ठीक है। तो ये कहानी है पूरी बेसिकली जो इस किताब में लिखी गई है, right under your nose, okay. और इस सुपर कॉप का नाम क्या है? इसका नाम है विजय, विजय नाम का सुपर कॉप है। अगला क्वेश्चन है, Which state government has signed a MOU with Cambridge University? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपसे कह रहा है यह कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के साथ पैक्ट साइन किया गया? यह है आंध्र प्रदेश में वाई एस जगनमोहन रेड्डी की सरकार। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी बहुत पुरानी यूनिवर्सिटी है, इसकी स्थापना दो बारह सौ नौ में करी गई थी, जब करीब करीब दिल्ली सल्तनत स्टार्ट हो रही थी हिंदुस्तान में। और ये कहाँ पर है? ये है लंदन में, ठीक है। और एक चीज ध्यान रखना, ये जो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की के साथ पैक्ट साइन किया गया है, इसका मेन मतलब क्या है? मेन मतलब यह है कि आंध्र प्रदेश के अंदर जितने भी सरकारी स्कूल हैं, वहाँ पर बच्चों को मुफ़्त में इंग्लिश स्पीकिंग की ट्रेनिंग दी जाएगी। बात समझ आ रही है? इसको बोलते हैं वर्ल्ड क्लास एजुकेशन प्रोवाइड करना फ्री में। बहुत ही बेहतरीन काम, सराहनापूर्ण। और यहाँ पे गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। गोवा में प्रमोद सावंत की सरकार है और गवर्नर है यहाँ पर भगत सिंह कोश्यारी। मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान की सरकार है, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। बिहार में नीतीश कुमार की सरकार है और गवर्नर कौन है? फागू चौहान। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा अभी हाल ही में ई दाखिल नाम का एक पोर्टल लॉन्च किया गया? ई दाखिल पोर्टल लॉन्च किया गया था पंजाब में कैप्टन अमरिंदर सिंह की सरकार के द्वारा। ये कंज्यूमर अफेयर्स डिपार्टमेंट के द्वारा इनके लॉन्च किया गया था और ये बेसिकली इस वजह से लॉन्च किया गया है कि आप जैसे कोई भी सामान वगैरह खरीदते हो, कोई भी चीज़ अगर आपने परचेज करी तो अगर आपके साथ कोई भी धोखाधड़ी का केस हुआ है तो आप यहाँ पर केस कर सकते हो और फास्ट ट्रैक कोर्ट में आपका केस तुरंत जाके सॉर्ट आउट कर दिया जाएगा 21 दिनों के अंदर। पंजाब में गवर्नर कौन है? वीपी बदनौर। अगला क्वेश्चन है, इस साल जनवरी के महीने में, मतलब साल की शुरुआत में ही ये कौन सा देश है जिसने फतेह वन नाम का रॉकेट सिस्टम लॉन्च किया था? इसको लॉन्च किया गया पाकिस्तान में इमरान खान की सरकार के द्वारा। ये जो फतेह वन रॉकेट सिस्टम है, इसकी रेंज 140 किलोमीटर है। और पाकिस्तान के राष्ट्रपति इस टाइम पे कौन है? ये है आरिफ अलवी। क्या नाम है? आरिफ अलवी। बांग्लादेश में शेख हसीना की सरकार है, ईरान में हसन रूहानी की सरकार है और अफ़गानिस्तान में अशरफ गनी की सरकार है। ईरान की कैपिटल क्या है? तेहरान। ध्यान रखना, अभी कुछ टाइम पहले ईरान वो देश है जिसके द्वारा अपनी एक नई करेंसी लॉन्च करी थी इन्होंने। इसका नाम क्या है? इसका नाम है तुमान। तुमान नाम की करेंसी लॉन्च करी है ईरान ने। एक तुमान कितने रियाल के बराबर है? तो आपको ध्यान रखना है, एक तुमान दस हजार रियाल के बराबर है। कितने? दस हजार रियाल के बराबर। क्लियर? कोई दिक्कत तो नहीं? अभी समझ आ रहा है सभी को? अगला question, who has been re-elected as the president of Central African Republic? देखो, ऐसे जो आपके इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट वाले होते हैं ना क्वेश्चन, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अंतरराष्ट्रीय लेवल पे आपको प्रेसिडेंट के अपॉइंटमेंट, प्राइम मिनिस्टर के अपॉइंटमेंट या फिर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में सीईओ के अपॉइंटमेंट, ये सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखना। इस साल की शुरुआत में सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक के नए राष्ट्रपति कौन इलेक्ट किए गए हैं? तो इस बार इलेक्ट किया गया है किसको? ये इनका नाम है फॉस्टिन आर्चेंज तोदेरा।
फॉस्टिन ऑर्चेन तोदेरा एक बार फिर से राष्ट्रपति इलेक्ट कर लिए गए। इससे पहले भी ये राष्ट्रपति थे, इनको तिरपन प्रतिशत वोट मिले हैं, तो मेजोरिटी मिल गई और ये फिर से राष्ट्रपति बन गए। By the way, Central African Republic की कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है बांगुई। क्या बोलते हैं? Bangui, B A N G U I. और यहाँ पर करेंसी चलती है फ्रैंक। वैसे आपको बताऊं, ज्यादातर अफ्रीकन कंट्रीज में जो करेंसी चलती है वो रैंड चलती है। क्या? रैंड, ठीक है। इस साल की शुरुआत में अमेजॉन के फाउंडर जेफ बेजोस को सरपास करके दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए? ये हैं Elon Musk. Bloomberg billionaire index जारी किया गया इस साल की शुरुआत में और उसमें number one rank Elon Musk ने हासिल करी। मतलब दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति एलोन मस्क डिक्लेयर किए गए हैं। इनकी कंपनी टेस्ला है और स्पेस एक्स नाम की जो स्पेस कंपनी है वो भी इन्हीं की है, ध्यान रखिएगा। आपको पता है Bloomberg Bloomberg billionaire rich index के तहत मुकेश अंबानी को कौन सी रैंक मिली है? मुकेश अंबानी को बारहवीं रैंक मिली है पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। और ग्यारहवीं रैंक किसको मिली है? ये जोंग शानशान को मिली है, जोंग शानशान। और जोंग शानशान मुकेश अंबानी को सरपास करके एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। मुकेश अंबानी अब एशिया में नंबर दो पे हैं और पूरे वर्ल्ड में बारहवें नंबर पे हैं। अगला क्वेश्चन है, और एक चीज ध्यान रखना, कई लोगों को कंफ्यूजन होगा, कुछ लोग कहेंगे कि मुकेश अंबानी को आठवीं रैंक मिली है। वो दूसरा इंडेक्स है जो अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है। उस इंडेक्स का नाम क्या है? उसको बोलते हैं हुरून इंडेक्स। हुरून इंडेक्स में आठवीं रैंक मिली है मुकेश अंबानी को, ठीक है। और ब्लूमबर्ग में बारहवीं रैंक मिली है। तो दोनों अलग अलग रैंक है, दोनों इंडेक्स में आपको ध्यान रखना है। ये कौन सा बैंक है जिसके द्वारा अभी हाल ही में bank Shaurya salary account facility launch करी गई थी? इसको लॉन्च किया गया था बंधन बैंक के द्वारा। किसके द्वारा? बंधन बैंक। और बंधन बैंक का हेडक्वार्टर क्या है? इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता। इसकी स्थापना साल 2001 में करी गई थी और बंधन बैंक के सीईओ हैं चंद्रशेखर घोष। क्या नाम है? चंद्रशेखर घोष। अब ये बैंक शौर्य सैलरी अकाउंट है क्या? इसका मेन मतलब यह है कि अगर आप आर्मी से बिलोंग करते हो, चाहे आप अधिकारी हो चाहे आप सोल्जर हो नॉर्मल, आप अगर किसी भी आर्मी से बिलोंग करते हो, Indian army, Indian air force, Indian navy, आप किसी में भी हो, तो आपको जीरो बैलेंस अकाउंट की फैसिलिटी दी जा रही है बैंकिंग बंधन बैंक की तरफ से। इसी को शौर्य सैलरी अकाउंट के नाम से जाना जा रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रवासी भारतीय दिवस या फिर एनआरआई डे हम लोग कौन से दिन मनाते हैं? हर साल 9 जनवरी को इसको मनाया जाता है। इस बार भी 9 जनवरी को ही हम लोगों ने मनाया, क्योंकि 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से भारत आए थे, इस वजह से। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, भारत सरकार के द्वारा मूलतः इस बार प्रवासी भारतीय दिवस कौन से शहर में मनाया गया? इस बार इसको वाराणसी में मनाया गया। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की कॉन्स्टिट्यूएंसी वाराणसी में मनाया गया, ठीक है। सर इतने डेज कैसे याद करें? बस बार बार आप रीड आउट करते रहोगे, रिवीजन करते रहोगे, चीज़ें याद हो जाएंगी। अगर आप सोचोगे कि याद कर लें तो फिर याद नहीं होगी, ठीक है। चावला जी समझ रहे हैं ना मेरी बात को? अभिषेक शर्मा का पूछना है पीडीएफ मिलेगी? नहीं, पीडीएफ बेटा बिल्कुल भी नहीं मिलेगी, एक परसेंट भी उम्मीद मत रखिए कि पीडीएफ मिलेगी, सिर्फ क्लास ही मिलेगी। अगला क्वेश्चन है, which state government has announce to gift khadi clothes to grade four government employees. आपसे कह रहा है ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा अभी हाल ही में अनाउंस किया गया था कि अपने राज्य के अंदर जितने भी ग्रेड फोर गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं उन सभी को खादी के कपड़े गिफ्ट करेंगे। ये है सर्बानंदा सोनोवाल की सरकार, मतलब आसाम सरकार। इसके द्वारा फैसला लिया गया कि खादी के कपड़े गिफ्ट करेंगे। जो पुरुष है उनको शर्ट इनके द्वारा गिफ्ट करी गई और महिलाओं को स्टोल और शॉल गिफ्ट किए गए। इसका मेन मतलब क्या है? इसका मेन मतलब है आसामी वीवर्स को बढ़ावा देना। आसाम के बुनकर जो कि ये शर्टें बनाते हैं सिल्क की, उनके प्रोडक्शन को बढ़ावा देना, ठीक है, ये मेन मकसद है। और यहाँ पे सर्बानंदा सोनोवाल की सरकार है, गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा राज्य है जिसने इस साल की शुरुआत में पूरे राज्य को बर्ड फ्लू की वजह से कंट्रोल्ड एरिया डिक्लेयर कर दिया था? कंट्रोल्ड एरिया का मतलब समझ रहे हो ना, चिकन बाहर से अंदर आएगा और ना अंदर का बाहर जाएगा। कंट्रोल्ड एरिया, केवल राज्य के अंदर ही जितना प्रोडक्शन हो रहा है उतना ही कंज्यूम किया जाएगा। यह राज्य सरकार है पंजाब। पंजाब में कैप्टन अमरिंदर सिंह की सरकार के द्वारा कंट्रोल्ड एरिया बर्ड फ्लू की वजह से डिक्लेयर कर दिया गया था। ये देखिए क्वेश्चन जिसकी अभी हम लोग बात कर रहे थे, महाराष्ट्र का एक कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम बदलकर इस साल की शुरुआत में संभाजी नगर कर दिया गया? उद्धव ठाकरे की सरकार के द्वारा औरंगाबाद का नाम बदल के संभाजी नगर कर दिया गया है। और ध्यान रखना आप, अभी कुछ टाइम पहले सरदार वल्लभ भाई पटेल स्टेडियम का नाम बदल के क्या रख दिया गया है? नरेंद्र मोदी स्टेडियम। नरेंद्र मोदी स्टेडियम दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है नरेंद्र मोदी स्टेडियम। और आपको पता है ना, मैंने आपको ऑलरेडी दो दिन पहले अभी करंट अफेयर में सुबह बताया था, डेली करंट अफेयर में, कि इस बार का जो आईपीएल का जो फाइनल होने जा रहा है तीस मई को, तीस मई 2021 को जो फाइनल होगा, ये भी नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ही होगा फाइनल। और इस बार आईपीएल का कौन सा संस्करण हम लोग खेल रहे हैं? इस बार चौदहवां संस्करण होगा आईपीएल का। और आपको वैसे एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, महाराष्ट्र के डिस्ट्रिक्ट औरंगाबाद का नाम बदल के संभाजी नगर रखा जाए, ये सबसे पहले आइडिया पता है किसका था? बाला साहेब ठाकरे का था ये आइडिया, और ये आइडिया उन्होंने 1988 में दिया गया, दिया था, पर तब ये चीज़ हो नहीं पाई थी। अब इनकी सरकार है तो इन्होंने उस चीज़ को मुकम्मल किया जो बाला साहेब ठाकरे ने प्रपोज किया था उस टाइम पे। अगला क्वेश्चन है, which UT government has launched Satark Nagrik mobile application? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ये कौन सी यूटी सरकार है जिसके द्वारा सतर्क नागरिक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया? ये जम्मू कश्मीर सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसका मतलब ये है इसको J N K anti corruption bureau के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगर जम्मू कश्मीर में किसी भी सरकारी विभाग में अगर आप घूस लेते हुए किसी को देखते हैं या करप्शन करते हुए देखते हैं किसी भी तरीके से, तो आप उसका वीडियो अपलोड कर सकते हो इस एप्लीकेशन में, और जम्मू कश्मीर का एंटी करप्शन ब्यूरो उसके खिलाफ एक्शन ले सकता है। यहाँ पे गवर्नर कौन है? गवर्नर है मनोज सिन्हा। क्या आप बता सकते हो कुछ टाइम पहले पुडुचेरी में, पौंडीचेरी में अभी गवर्नर कौन अपॉइंट किए गए हैं? Anybody who can tell me? बताइए जल्दी से, बताइए जल्दी से मैं क्या कह रहा हूँ। पौंडीचेरी में अभी हाल ही में गवर्नर कौन नियुक्त किए गए हैं? बिल्कुल सही, ये हैं तमिलसाई सुंदरराजन, तमिलसाई सुंदरराजन, ठीक है। तेलंगाना की गवर्नर तमिलसाई सुंदरराजन को एडिशनल इंचार्ज बनाया गया है पौंडीचेरी का। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा देश है जो कि भारत को 2113 करोड़ का लोन दे रहा है? या फिर आप इसको उल्टा भी पढ़ सकते हो कि भारत कौन से देश से 2113 करोड़ का लोन ले रहा है। ये लोन हम ले रहे हैं जापान से। और जापान ये लोन क्यों दे रहा है? जापान ये लोन दे रहा है कोविड पेंडेमिक की वजह से। अगर हम येन में बात करें जो कि जापान की करेंसी है, तो हमने कितने का लोन लिया है? 30 बिलियन का लोन लिया है। कितने का? 30 बिलियन का लोन लिया है। और जापान में सरकार किसकी है? योशिहिदे सुगा की सरकार है। और यूएस में जे बिडेन की सरकार है, फ्रांस में इमैनुअल मैक्रोन की सरकार है, और रशिया में व्लादिमीर पुतिन की सरकार है। आज सुबह के करंट अफेयर में मैंने आपको बताया है, फ्रांस ने अभी हाल ही में एक स्पेस में मिलिट्री एक्सरसाइज लॉन्च करी थी। इस एक्सरसाइज का नाम क्या है? इसका नाम है एस्टर एक्स। क्या नाम है? एस्टर एक्स। आपको पता है फ्रांस ने पहली बार ऐसी एक्सरसाइज लॉन्च करी है स्पेस में, अंतरिक्ष में, जिसमें उसने दिखाया कि वो किसी भी सैटेलाइट को नष्ट कर सकता है, डिस्ट्रॉय कर सकता है अपने ड्रोन से अंतरिक्ष में ही। तो एक तरीके से पूरी दुनिया में फ्रांस ने अपना दबदबा बनाते हुए ये दिखाया कि कोई भी उसकी सैटेलाइट को स्पेस में टच करने की हिम्मत ना करे, उसके अंदर एबिलिटी है कि वो अपनी सैटेलाइट को प्रोटेक्ट कर सकता है। काफी इंपॉर्टेंट है ये।
रूही का पूछना है सर कितने बजे सुबह लाइव आते हैं? बेटा वो तो मैं पर्सनल चैनल पे आता हूँ, डेली सुबह चार बजे वीडियो आ जाता है डेली का, आप सर्च कर सकते हो Varun Awasthi current affair. और आज शाम को साढ़े आठ बजे वहाँ पर मैराथन भी होने वाली है, तो उसको आप लोग ज़रूर ज्वाइन करिएगा, जितने भी लोग अभी आप सुन रहे हो, जिनको नहीं पता है या पहली बार पता लग रहा है। आज शाम को साढ़े आठ बजे, आज ग्यारह मार्च है, आज से लेकर सोलह मार्च तक डेली मैं आपको करंट अफेयर कराने वाला हूँ रात में साढ़े आठ से साढ़े नौ। तो डेली एक घंटा अगले पाँच दिन तक आपको देना है, पाँच से छः दिन तक, एक्चुअली छः दिन हो जाएंगे ये। और इन छः दिनों में मैं आपको 500 बेस्ट करंट अफेयर क्वेश्चन कराऊंगा पिछले एक साल के SSC CHSL के लिए। हम्म। अगला क्वेश्चन है, which IIT has built a drone with 5G communication network? आपसे कह रहा है, जी हाँ ये डेली क्लास है, ये डेली क्लास रहेगी भाई, अभी 16 मार्च तक चल रही है, 16 मार्च के बाद वहीं पे प्लान बता दूंगा मैं आपको। आपसे कह रहा है ये कौन सा आईआईटी है जिसके द्वारा एक ड्रोन बनाया गया है जो कि 5G कम्युनिकेशन नेटवर्क पर बेस्ड है। 5G कम्युनिकेशन पर बेस्ड पहली बार ये आईआईटी है खड़गपुर, हमारा सबसे पुराना आईआईटी है खड़गपुर। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में करी गई थी। ये जो इन्होंने 5G कम्युनिकेशन नेटवर्क बनाया, इसका मतलब समझो क्या है। जैसे दो टावर है, एक टावर ये है टावर वन, ये है टावर टू, दोनों के बीच में कम्युनिकेशन हो रहा है। मान लीजिए टावर टू का रिपीटर या फिर राउटर खराब हो जाता है, उस केस में नेटवर्क डिस्टर्ब हो जाएगा। तो आप क्या कर सकते हो, उस टाइम पर आप 5G कम्युनिकेशन नेटवर्क ड्रोन लगा सकते हो बीच में। ये ड्रोन क्या करेगा, राउटर और रिपीटर अगर टावर टू के खराब भी हैं तो भी इनसे डेटा फैच कर लेगा, एक्स्ट्रा रिपीटर और राउटर से रूट करके। और जब तक ये वाला रिपेयर नहीं हो जाता तब तक ये ड्रोन क्या कर लेगा, इससे संपर्क साध लेगा और आपका जो डेटा पैकेट है वो लॉस नहीं होने देगा, मतलब नेटवर्क को बैलेंस करके रखेगा, स्टेबल बना कर रखेगा। काफ़ी बेहतरीन टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है इसमें, मतलब 5G कम्युनिकेशन नेटवर्क का पहली बार यूज़ किया गया है। 4G तक का तो पहले यूज़ हो चुका था, लेकिन आईआईटी खड़गपुर ने अभी हाल ही में इसको लॉन्च किया है। ये डिस्टर्ब रीजन के लिए बेसिकली काफ़ी कारगर है, जैसे कि ऊंचाई पर हायर एल्टीट्यूड्स में जब भी नेटवर्क की दिक्कत होती है वहाँ पे, जैसे हिमाचल प्रदेश का वैली एरिया हो गया, आसाम का पहाड़ी वाला एरिया हो गया, इस तरीके के एरियाज में ये काफ़ी कारगर साबित होगा। National highway authority of India, जिसको एनएचएआई भी हम लोग बोलते हैं, इन्होंने अगले पाँच साल के लिए कितना रेवेन्यू बनाने का टारगेट रखा है। अभी हाल ही में नितिन जयराम गडकरी के द्वारा अनाउंस किया गया था, एनएचएआई अगले पाँच साल के लिए टारगेट लेकर चल रही है एक लाख करोड़ का रेवेन्यू जनरेट करना है इनको। और साथ में ध्यान रखिएगा, इनका कहना है भारत सरकार प्लान कर रही है इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्ट करने का, मतलब कहने का कि आने वाले टाइम में आपको भारत के सभी टोल टोल बूथ में जीपीएस सिस्टम ट्रैकेबल डिवाइस मिलेगी। मतलब ये है मान लीजिए गेट, दूर से आपकी गाड़ी आ रही है, वो दूर से ही डिटेक्ट कर लेगा आपकी गाड़ी को और वहीं से पैसे काट लेगा, आपका बैलेंस डिडक्ट हो जाएगा, आपको एक सेकंड भी रुकने की जरूरत नहीं है। मतलब वो 20-30 मीटर पहले से ही कर लेगा और ज़्यादा से करीब, क्योंकि गाड़ी की स्पीड ज़्यादा होती है, करीब 50 मीटर पहले से ही डिटेक्ट कर लेगा और गेट खोल देगा आपके लिए, आप सीधे निकल जाओगे इससे, ठीक है। और बाय द वे एनएचएआई की बात करें तो इसकी स्थापना 1988 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और इसके चेयरपर्सन है संजीव रंजन। क्या नाम है? संजीव रंजन। आगे चल के ग्रीन टैक्स भी आपको देना होगा, ध्यान रखिएगा, ग्रीन टैक्स, टैक्सेस काफ़ी लगने जा रहे हैं आगे चल के। बस उम्मीद है कि फैसिलिटी भी मिले। वैसे एक सबसे ख़राब बात इस टाइम पे ये है कि जो टोल बूथ हैं, आप वहाँ पे देखोगे टोल बूथ में नेटवर्क ही नहीं आते हैं। आप कभी भी ये चीज़ ऑब्जर्व करिएगा, हिंदुस्तान के जितने भी टोल बूथ हैं उनके आसपास नेटवर्क ही नहीं आते हैं। इस केस में बहुत सारे कस्टमर को शिकायत ये रहती है कि पता लगा टोल ड्यूटी पच्चीस रुपया थी और वहाँ पे तो नेटवर्क आया नहीं, तो उनके मोबाइल में मैसेज ही नहीं आ पाता है कितने पैसे कटे। और जब वो आगे पाँच दस किलोमीटर निकल जाते हैं तब मैसेज आता है, पता लगा अट्ठाईस रुपये कट गए, तीस रुपये कट गए। तो इस चक्कर में ये बड़ी एक शिकायत वाली बात है। इन सारी चीज़ों को सुधरना चाहिए, तब तो इस फैसिलिटी का फ़ायदा है, नहीं तो क्या फ़ायदा है इस फैसिलिटी का। हाँ, ज़्यादा पैसा कट जाता है, ये शिकायत बहुत लोगों की है। अगला क्वेश्चन है, NHAI has signed a MOU with which company to install solar charging panels and LED lighting? Question का मतलब समझो क्या है। श्वेता कुमारी का पूछना है टोल बूथ। अरे टोल बूथ बेटा, जब आप हाईवे में जाते हो ना, तो आप जब एक हाईवे से दूसरे हाईवे पे कनेक्ट होते हो तो बीच में टोल बूथ आपको देना, टोल बूथ में आपको टोल टैक्स देना पड़ता है, या एक राज्य से दूसरे राज्य में जब आप एंटर करते हो तो आपको टोल टैक्स देना पड़ता है। आपसे कह रहा है National Highway Authority of India के द्वारा कौन सी कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है पूरे भारत भर में जितने भी हाईवेज हैं सभी में एलईडी लाइट लगाने का और सोलर चार्जिंग पैनल्स की स्थापना करने के लिए इन्होंने ईईएसएल को कॉन्ट्रैक्ट दिया है। ईएसएल का मतलब क्या है? इसका मतलब है energy efficiency services limited. ESL की स्थापना 2009 में करी गई थी, बहुत पुरानी कंपनी नहीं है ये, और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और इसके चेयरपर्सन है राजीव शर्मा। राजीव शर्मा। देखो है क्या, आप लोग लगातार देख रहे हो भारत सरकार इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को प्रमोट कर रही है। इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल बिक क्यों नहीं रहे हैं, पता है क्यों? इस वजह से नहीं बिक रहे हैं क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक चार्जिंग स्टेशंस की फैसिलिटी नहीं है। एक बार आप ज़्यादातर गाड़ियों में देखोगे, जैसे कि कुछ टाइम पहले मैंने भी प्लान किया था, लेकिन जब मैंने प्लान किया तो मैंने आइडिया ड्रॉप कर दिया। क्यों कर दिया? जैसे कि मैं दिल्ली रहता हूँ और मैं दिल्ली से जाता हूँ अपने घर कभी-कभी कानपुर, तो दिल्ली से कानपुर की दूरी करीब 500 किलोमीटर है, ठीक है। अब है क्या कि इसमें इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल में मैंने देखा कि फैसिलिटी क्या है कि यार एक बार में 450 किलोमीटर तक जा सकती है, ओके, एक बार चार्ज करो तो। अब उस केस में क्या लगता है, उस केस में मुझे ये सीधे सीधे पता लग रहा है कि अगर मैं दिल्ली से कानपुर जाऊंगा तो 450 किलोमीटर ही ट्रैवल कर पाऊंगा। उसके आगे क्या, उसके आगे चार्जिंग, सोलर चार्जिंग पैनल्स अगर मुझे नहीं मिले तो फिर जाहिर सी बात है गाड़ी खड़ी हो जाएगी, कोई मतलब नहीं रह गया। तो समस्या यही है कि इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स मार्केट में अवेलेबल हैं लेकिन चार्जिंग पैनल्स आपको नहीं मिल रहे हैं। इस वजह से ये कॉन्टैक्ट दिया गया है, जब चार्जिंग पैनल स्थापित किए जाएंगे तभी ये काम आगे चल के हो पाएगा। और एक चीज़ और है, एक और गड़बड़ी आ रही है जिसकी वजह से लोग ये गाड़ियाँ नहीं खरीद रहे हैं। अभी जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक कारें आ रही हैं उनका जो चार्जिंग टाइम है वो काफ़ी ज़्यादा है, कुछ घंटों में वो चार्ज हो पाती है, जो कि सही नहीं है। हम्म। आप कानपुर में कहाँ से हो? मैं किदवई नगर से हूँ वरुण। आप रेल बाजार से हैं, क्या बात है, क्या बात है। अगला क्वेश्चन है, Central government has sanctioned 3787 lakh to develop Parshuram Kund in which state? Question का मतलब यह है कि केंद्र सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा 3787 लाख की धनराशि आवंटित करी गई है कौन सी राज्य सरकार को, और ये राज्य सरकार इस पैसे से परशुराम कुंड को बनाएंगे। तो ये अरुणा-, अरुणाचल प्रदेश सरकार को ये पैसा दिया गया है। देखो वैसे तो परशुराम कुंड ऐसा नहीं है कि ये बनाएंगे, ये पहले से ही बना हुआ कुंड है। ये कौन सी नदी के ऊपर है? ये लोहित नदी पड़ती है वहां पे, लोहित रिवर के ऊपर बना हुआ कुंड है। बट है क्या ना कि लोग यहाँ पर स्नान करने के लिए जाना चाहते हैं और आते जाते भी हैं कई सारे, आ, हिंदू धर्म के हिसाब से कई सारे रिचुअल फेस्टिवल्स में। तो अब क्या है कि इसको <coughs> इसको एक प्रॉपर कुंड की फैसिलिटी देनी है, मतलब लोग यहाँ पर आके स्नान कर सके उसके लिए पूरी फैसिलिटी देनी है। तो उसके लिए कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा यहाँ पर, जिसके लिए धनराशि आवंटित करी गई है, ठीक है। और ये पड़ता कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? डिस्ट्रिक्ट भी लोहित ही है, लोहित डिस्ट्रिक्ट में लोहित नदी बहती है, वहीं पर है परशुराम कुंड। अगला क्वेश्चन है, और अरुणाचल प्रदेश में सरकार किसकी है? यहाँ पर पेमा खांडू की सरकार है, गवर्नर है बी डी मिश्रा। जी हाँ, ये सभी, अ, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, आप बिल्कुल पढ़ सकते हो आराम से, आपको हर जगह क्वेश्चन देखने को मिलेंगे भी, ऐसा नहीं है। आपसे कह रहा है साल 2021 का भारत और फ्रांस के बीच में जो स्ट्रैटेजिक डायलॉग हुआ है, ये कौन से शहर में आयोजित किया गया? यह आयोजित किया गया नई दिल्ली में। कहाँ पर? नई दिल्ली। फ्रांस में इमैनुअल इमैनुअल मैक्रोन की सरकार है, भारत में नरेंद्र मोदी की सरकार है। और आपको पता है इसमें भारत को रिप्रेजेंट किया गया किसके द्वारा? इसमें भारत को रिप्रेजेंट किया है अजीत डोभाल ने, अजीत डोभाल। ये जो स्ट्रैटेजिक डायलॉग हुआ है, इसका कंसर्न क्या था? इसका कंसर्न था सिक्योरिटी और काउंटर टेररिज्म, टेररिज्म को खत्म करना और सिक्योरिटी को बढ़ावा देना। कोस्टल रिसर्च वेसल जिसका नाम है सागर अन्वेषिका, इसको इस साल की शुरुआत में लॉन्च किया गया कौन से पोर्ट से? सागर अन्वेषिका को लॉन्च किया गया चेन्नई पोर्ट से इस साल। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ध्यान रखिएगा। सागर अन्वेषिका जो है ये नॉर्मल कोई पेट्रोल वेसल नहीं है, ये रिसर्च वेसल है। इसका यूज साइंटिस्ट करेंगे समुद्र के बीच में जाके या कोरल्स में जाके, अगर उन्हें डेप्थ में जाके पानी में रिसर्च करनी है तो वो सागर अन्वेषिका का यूज कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो सागर अन्वेषिका है इसको किसके द्वारा बनाया गया है? इसको जीआरएसई के द्वारा बनाया गया है। तो चेन्नई पोर्ट से इसको लॉन्च किया गया। अंडर वाटर मैपिंग टेक्नोलॉजी के लिए यूज किया जाएगा इसको। आपसे कह रहा है इस साल की शुरुआत में माधव सिंह सोलंकी का निधन हो गया। माधव सिंह सोलंकी क्या थे? जर्नलिस्ट थे, राइटर थे, बिजनेस पर्सन थे या पॉलिटिशियन थे? ये राजनीतिज्ञ थे, पॉलिटिशियन। इनका निधन हो गया चौरानवे वर्ष की उम्र में। और इतना ही नहीं, ये यूनियन मिनिस्टर भी रह चुके हैं, तीन बार ये चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं। कहाँ के चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं? गुजरात के। और ये कौन सी पार्टी से बिलोंग करते थे? ये कांग्रेस से बिलोंग करते थे। किससे? कांग्रेस से। पहली बार ये चीफ मिनिस्टर 1976 से 70 में रहे थे, दूसरी बार 80 से 85 में चीफ मिनिस्टर रहे और तीसरी बार नवासी से 90 के कार्यकाल में रहे। तो काफी बड़ा इनका करियर रहा है, पॉलिटिकल करियर। अब ये नहीं रहे। आपसे कह रहा है मणिपुर की गवर्नर नजमा हेपतुल्ला के द्वारा एक किताब लॉन्च करी गई। इस किताब का नाम है making of a general a Himalayan echo. ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? ये किताब लिखी गई है किसके द्वारा? कोसम हिमालय सिंह के द्वारा, ठीक है। और कोसम हिमालय सिंह कौन है? लेफ्टिनेंट जनरल है इंडियन आर्मी में। आपको बता दूं, भारत में जितने भी ईस्टर्न स्टेट हैं, हमारे सभी पूर्वी राज्यों में पहले ऐसे व्यक्ति हैं जिनको लेफ्टिनेंट जनरल की पोस्ट मिली। इस किताब में इन्होंने अपने करियर की कई सारी स्टोरीज को डाइवल्ज किया है यहाँ पर, ओके। और इतना ही नहीं, इनकी लाइफ का जो सबसे बड़ा फेज था वो था कारगिल वॉर। 1999 के कारगिल वॉर में इन्होंने हिस्सा लिया था और उसके लिए इन्हें युद्ध सेवा मेडल से भी सम्मानित किया गया था। किससे? युद्ध सेवा मेडल, गैलेंट्री अवार्ड।
अगला क्वेश्चन है, we have observe world Hindi day on which date. विश्व हिंदी दिवस हम लोग किस दिन मनाते हैं? यह हर साल 10 जनवरी को मनाया जाता है। भारत में पहली बार हिंदी कॉन्फ्रेंस कहाँ पर हुई थी? यह नागपुर में आयोजित करी गई थी। किसके द्वारा? इंदिरा गांधी के द्वारा 1975 में। और भारत में पहली बार हिंदी डे कब मनाया गया? यह मनाया गया था 2006 में। डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे, उनके द्वारा इसकी पहल करी गई थी। अगला क्वेश्चन है, who has become first Indian American to become White House deputy press secretary? पहली बार ऐसा हुआ है कि अमेरिका में व्हाइट हाउस में डेप्यूटी प्रेस सेक्रेटरी के रूप में किस भारतीय को अपॉइंट किया गया? इनका नाम है सबरीना सिंह। क्या नाम है? सबरीना सिंह। और जे बीडन के कैबिनेट के द्वारा अप्रूवल दिया गया है इनके अपॉइंटमेंट का। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा 25 पिंक बसेस का उद्घाटन किया गया और इस स्कीम का नाम क्या है? इसका नाम है ब्राह्मण सारथी स्कीम। इसको लॉन्च किया गया आसाम में सर्बानंद सोनोवाल की सरकार के द्वारा। ये जो ब्राह्मण सारथी स्कीम है इसके द्वारा पूरे आसाम में 25 बसेस चलाई गई हैं। ये इसका मेन मतलब यह है कि जितनी भी महिलाएं हैं वो सब इसमें फ्री में ट्रैवल कर सकती हैं और साथ में सीनियर सिटीजन्स भी फ्री में ट्रैवल कर सकते हैं। तो महिलाओं और बुजुर्गों के लिए मुफ्त में यात्रा दिए जाने का प्रावधान है इसके तहत। क्या नाम है? ब्राह्मण सारथी स्कीम। सर्बानंद सोनोवाल की सरकार है, गवर्नर है यहाँ पर जगदीश मुखी। आप सभी को पता है ना, आसाम में पूरे आसाम को अभी रिजर्व एरिया डिक्लेयर कर दिया गया है जब तक इलेक्शन नहीं हो जाते। आसाम में इलेक्शन होने वाले हैं विधानसभा के, कितने फेज में इलेक्शन होंगे? 3 फेज में। और वेस्ट बंगाल में भी इलेक्शन होने वाले हैं, कितने फेज में इलेक्शन होंगे? 8 फेज में। सबसे ज्यादा फेज में वेस्ट बंगाल में ही इलेक्शन होने वाले हैं। अगला क्वेश्चन है, Government of India has decided to celebrate how long commemoration on Netaji Subhash Chandra Bose. हम सभी को पता है कि 23 जनवरी को हर साल हम लोग नेताजी सुभाष चंद्र बोस की बर्थ एनिवर्सरी ऑब्जर्व करते हैं और इसको धूमधाम से सेलिब्रेट करते हैं। तो इस साल भारत सरकार के द्वारा फैसला लिया गया कि हम लोग नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो एनिवर्सरी है इसको कब तक मनाएंगे? इसको हम लोग पूरे एक साल तक मनाएंगे, फॉर 1 ईयर, ठीक है। और क्या आप बता सकते हो इस साल 23 जनवरी को हम लोगों ने कौन से दिवस के रूप में मनाया? बताइए जल्दी से, बताइए जल्दी से।
धीरज कुमार का कहना है, सर मॉक में क्वेश्चन बहुत अलग टाइप का होता है, जिससे लगता है कि कुछ याद ही नहीं है, जबकि मंथली याद है मुझे। देखो मॉक टेस्ट जिसका आप लेते हो, आप किसी का भी मार्केट में मॉक टेस्ट ले लो, मेरी बात ध्यान से सुनना, आप उसकी जगह खुद को रख के देखो। आप एक व्यापारी हो, आप एक बिजनेस करने वाले हो, आपको मॉक टेस्ट बना के देना है। डेली आपको सौ क्वेश्चन सेट करने हैं स्टूडेंट के लिए। इवन मैं कम बोल रहा हूँ, ज़्यादा ही करने होते हैं। सौ बैंकिंग में करोगे, सौ SSC में करोगे, करोगे ना? अगर आप सौ नए क्वेश्चन नहीं लेके आओगे, वही पुराने क्वेश्चन रखते रहोगे, कोई स्टूडेंट आपका मॉक खरीदेगा? नहीं खरीदेगा। बट सवाल यह है कि ये सौ नए क्वेश्चन कहाँ से लाओगे? एक टाइम के बाद जेन्युइन क्वेश्चन खत्म हो जाते हैं। बीस दिन के बाद, तीस दिन के बाद जेन्युइन क्वेश्चन खत्म, उसके बाद अंट संट क्वेश्चन आना शुरू हो जाते हैं, जिसका कोई क्राइटेरिया नहीं होता, पेपर से कोई लेना देना नहीं होता है, कहीं से भी क्वेश्चन उठा के डाल दिए जाते हैं और बड़े रेयर क्वेश्चन होते हैं। इसका एक और इम्पैक्ट पड़ता है, आप जैसे स्टूडेंट जब मॉक में पेपर नहीं कर पाते हो तो उन्हें लगता है क्या, उन्हें लगता है कि अभी तो मेरी तैयारी नहीं है, वो और मॉक खरीदते हैं। अगर मॉक में आपके सौ में सौ आने लगेंगे या सौ में अस्सी आने लगेंगे तो आप मॉक खरीदोगे ही नहीं, आपको लगेगा कि आपकी तैयारी पूरी हो चुकी है। लेकिन विश्वास मानिए, मॉक में क्वेश्चन रिपीट नहीं होते हैं, लेकिन SSC हर साल अस्सी प्रतिशत क्वेश्चन रिपीट करता है। तो विश्वास मानिए, अपने ऊपर रखिए विश्वास। अगर आपने पढ़ाई करी हुई है तो आप ज़रूर निकालोगे SSC में। सारे क्वेश्चन बहुत ईजी आते हैं। जो 25 क्वेश्चन आपके GS में पूछता है उसमें से तीन क्वेश्चन रेयर होते हैं या मैक्सिमम पाँच रेयर होंगे, लेकिन बेटा 20 क्वेश्चन में से छः सात करंट अफेयर के तो होंगे, बाकी सब आपके रिपीटेड क्वेश्चन होंगे दस से बारह। समझ गए? इस वजह से ध्यान रखिए, अगर आप पढ़ रहे हो तो आप ऐसे मानो कि अगर आपने मुगल अंपायर पढ़ा है तो भाई मुगल अंपायर में क्वेश्चन और कहाँ से उठा देगा, लेकिन नहीं, उनका वो व्यापार है, वो अगर ऐसा नहीं करेंगे तो उनके मॉक नहीं बिकेंगे। खुद सोच के देखिए, ठीक है? तो इस वजह से मॉक को बहुत सीरियसली मत लो। मॉक से कभी भी मार्क्स मत डिसाइड करना। मॉक का यूज क्या करो टाइम मैनेजमेंट के लिए। मॉक जब भी दो तो ये देखो कि टाइम के अंदर मैक्सिमम क्वेश्चन आप कर पा रहे हो कि नहीं, बस ये टारगेट लेके मॉक दिया करो, ठीक है? अरे SSC के लिए आप लोग अलग अलग मत पूछा करो, आप कोई भी SSC का एग्जाम दे रहे हो, आप जेई दे रहे हो, स्टेनो दे रहे हो, आप कोई भी दे रहे हो, आपको करंट अफेयर मिल जाएंगे मेरे पढ़ाए हुए। आप यहीं से तैयारी कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपने मेरी क्लास कर रखी है, सारे करंट अफेयर मिल जाएंगे, आपका कल्याण हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। ये कौन सी राज्य सरकार है जिसने इस साल की शुरुआत में सिनेमा हॉल्स में हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपेंसी अप्रूव कर दी? मतलब कहने का कि सिनेमा हॉल्स को आदेश दे दिए कि वो सौ प्रतिशत सीटें बेच सकते हैं। अभी तक भारत सरकार की गाइडलाइन थी ना कि फिफ्टी परसेंट सीट ही आप बेच सकते हो, एक एक सीट छोड़ के सिनेमा हॉल में आपको सीट बेचनी है। ये है ममता बनर्जी की सरकार, इनके द्वारा अप्रूवल दे दिया गया राज्य के अंदर सभी सिनेमा हॉल्स को हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपेंसी का।
अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी यूटी गवर्नमेंट है जिसके द्वारा इस साल की शुरुआत में कोनकनी एकेडमी का शुभारंभ किया गया? कोनकनी एकेडमी का शुभारंभ दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की सरकार के द्वारा किया गया। इन्होंने तमिल एकेडमी भी लॉन्च करी है। कौन सी? तमिल एकेडमी। देखो ये जो दोनों एकेडमी लॉन्च करी है, इसका मेन मतलब ये है कि कोनकनी एकेडमी में आप लैंग्वेज कोर्स कर सकते हो कोनकनी का। अगर आपको कोनकनी की जानकारी नहीं है, आप लैंग्वेज कोर्स करना चाहते हो तो कर सकते हो। तमिल एकेडमी में आप <clears throat> तमिल भाषा को जान सकते हो। तो आप दोनों ही एकेडमी से लैंग्वेज कोर्स कर सकते हो। इसके लिए आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा और अगर आप पढ़ने में बेहतर रहे तो हर साल स्टूडेंट्स को यहाँ पर अवार्ड दिए जाने का भी प्रोसीजर है आपसे। ध्यान रहे, हमारे संविधान के तहत जो 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है उसमें तमिल भी है और कोंकणी भी है। तो एक तरीके से दक्षिण भारत की ये दोनों लैंग्वेजेस को प्रमोट करना दिल्ली सरकार का मेन कर्तव्य है, ये इन्होंने बताया और इस उद्देश्य के साथ इन दोनों अकेडमी को खोला हुआ है। क्या आप बता सकते हो, अभी तीन दिन पहले ही दिल्ली सरकार के द्वारा बजट लॉन्च किया गया है 2021 का। कितने करोड़ का बजट लॉन्च किया गया है बताइए? कितने करोड़ का बजट इन्होंने लॉन्च किया है इस बार? अवनेंद्र पहले ही बता चुके हैं, क्या बात है, वेरी नाइस। उनहत्तर हजार करोड़ का बजट लॉन्च किया गया है, सिक्सटी नाइन थाउजेंड सी आर का। ठीक है, भूलोगे तो नहीं। चलिए आज की बात यहीं तक रहेगी। शाम को साढ़े आठ बजे करंट अफेयर की मैराथन में मिलेंगे। कहाँ पे? Varun Awasthi current affair YouTube channel पे। ठीक है, bye everyone, take care, have a nice day, अपना ख्याल रखिए। और हाँ, आज शाम को unacademy पर स्पेशल क्लास भी है मेरी पाँच बजे, स्टैटिक जीके के क्वेश्चन कराऊंगा, वहाँ पर भी आना मत भूलना। Bye everyone, take care, have a nice day, bye. आपका दिन मंगलमय हो। और हाँ, मेरी तरफ से आप सभी को शिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं।